टीवी की दुनिया में रियालेटी शोज आजकल लोगों को खुब पसंद आते हैं ऐसे मैं आजकल रियालेटी शोज का लोगों के बीच एक अलग ही क्रेज देखा जा रहा है वही इन रियालेटी शोज पर कई बार सवाल भी खड़े होते रहे हैं जो चौकाने वाले रहे हैं अब हाल ही में एक सिंगर ने भी रियालेटी शोज को लेकर खुब खरी खोटी सुनाई है जी हाँ, हाल ही में इस तरह के शोज पर एक सिंगर ने अपनी भड़ास निकाली है आपको बता दें कि ये सिंगर कोई और नहीं बलकि रेखा भादवाज है जिदर असल उन्होंने हाल ही में एक सोशल मीडिया पर पोस्ट लिखा उनका मानना है कि इस तरह शोज में बच्चों की मासूमियत को खत्म किया जा रहा है और ये दुखत है जिसमें रेखा जी ने लिखा मुझे समझ नहीं आता कि मुजिक रियलेटीज शोज में धेर सारा ड्रामा क्यों होता है मुझे ये देखकर दुख होता है कि बच्चों को संगीत की शिक्षा देने के बजाए इस पर जोर दिया जाता है कि वो कुपिटीशन करे वो वोट मांगे और ग्लेमरस दिखे गुरु शिशिपरमपरा के नाम पर हम उनकी मासुमित को खत्म कर रहे है आज मुझे बहुत दुख हो रहा है और मैं प्राथना करती हूँ कि खुदा न करे मैं कभी इस तरह के शो का हिस्सा बनू जहां संगीत के नाम पर बस शोर है इसी के साथ रेखाजी के इस पोस्ट पर लोग जम कर कमेंट कर रहे हैं ऐसे में एक यूजर ने अपनी पोस्ट पर लिखा कि बच्चों की फिक्र कौन करता है इस सब बिजनस है जो टी आपी के लिए चल रहा है दुखत स्टोरी दिखाई जाती है और पेरेंट्स रो रहे होते हैं एंकर्स, जज, सभी फ्रेक हैं इसी के साथ एक अन्य यूजर ने लिखा इंडिस्ट्री में कोई तो है जो ऐसा कह रहा है चो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही टीवी और बोलेवुट से जुड़ी इसी लेटस्ट गोसिप्स के लिए जुड़े रहे हैं और देखते रहे हैं फिल्मी पंचायर शुक्रिया